दोस्तों, मेरे बचपन में और आपके भी बचपन या जवानी में 2003 के आसपास वाली ऑस्ट्रेलिया की टीम किसी भूखे बब्बर शेर से कम नहीं थी, जिनको एक मैच हराना भी दूसरी टीम के लिए किसी त्यौहार से कम ना था। यहाँ तक कि पूरी एशिया मिलकर भी ऑस्ट्रेलिया को नहीं हरा पाती थी, जिसमें सहवाग, सचिन, भज्जी होते, शोएब अख्तर होते, संगकारा, जहीर खान, चामुंडा वास, इंजमाम, तब भी पूरी एशिया मिलकर ऑस्ट्रेलिया को नहीं हरा पाती। क्योंकि दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का हर एक खिलाड़ी अपने आप में एक टीम था। बैटिंग में हैडन और gilchrist बॉलर को शुरू में ही तोड़ देते, उधेड़ देते, फिर पॉइंटिंग आकर अंत तक खेल लेते। symond lemmon लास्ट में आकर फिर से ताबड़तोड़ बैटिंग करते, साथ ही क्लार्क स्कोर बोर्ड को बहुत दूर ले जाते। और जब ऑस्ट्रेलिया वाले बॉलिंग करने आते तो भाई सबसे खतरनाक मैकग्रा बल्लेबाजों को सांस तक लेने का मौका नहीं देते। अपनी स्विंग से, अपनी रफ्तार से, अपनी बॉलिंग के डिसिप्लिन से वो बैट्समैन को सांस लेने तक का मौका नहीं देते। वो एक ही टप्पे में एक ओवर नहीं, दस ओवर फेंक देते। मैकग्रा की स्विंग से अगर आप बच भी जाते तो उछलते कूदते brett lee आपको बॉल दिखने तक नहीं देते और गिलेस्पी उनका साथ निभाते। फास्ट बॉलर से अगर आप बच भी जाते तो shane warne आकर इतनी खतरनाक टर्न करवाते कि सीधा वाइड बॉल डालकर बॉल सीधा घूमकर स्टंप पर लग जाती। दोस्तों, मुझे लगता है कि वो आज तक की सबसे खतरनाक टीम थी। अगर आपको भी यही लगता हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।